MahaVastu और wealth का संबंध। Vaastu जो है ना, एक्चुअल में होता ही wealth के लिए है, होता ही पैसे के लिए, होता ही धन कमाने के लिए। जब किसी खास समीकरण के द्वारा कोई भवन बनाया जाता है तो वहां पर एक भाव उत्पन्न होता है और वो भाव पावर ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को क्रिएट करता है और ये पावर ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन ही एक्चुअल में मनी को अट्रैक्ट करता है। यही मनी है। इन समीकरणों का इस्तेमाल प्राचीन मंदिरों में हुआ है और आप अच्छी तरीके से जानते हैं जो पुराने मंदिर हैं वो अकूत संपदा के मालिक हैं। गवर्नमेंट भी कैलकुलेट नहीं कर पाई कि वहां पर कितना धन है। तो अगर उन्हीं समीकरणों को अगर हम अपने ऑफिस में या घर में स्थापित कर दें तो हमारे यहां भी, भी धन की जो है आगमन सुनिश्चित हो जाएगा। तो कौन-कौन से जोन हैं जो wealth और मनी creation के लिए इंपॉर्टेंट है? सबसे पहला जोन है नॉर्थ ईस्ट। एक अच्छा buiness करने के लिए, पैसे कमाने के लिए आपके पास में एक सुस्पष्ट सोच होनी चाहिए, एक आइडिया होना चाहिए। ये आइडिया नॉर्थ ईस्ट जोन से आता है। जरूरी नहीं है कि यहां पर पूजा घर हो, पर कम से कम साफ सुथरा हो और वेल ऑर्गेनाइज्ड हो। buiness एक्चुअली में एक आइडिया का लोगों से कनेक्ट होना है। तो जो ईस्ट जोन है वो लोगों से कनेक्शन का जोन है। तो वो जो आइडिया है वो लोगों से कनेक्ट हो जाएगा तो buiness हो जाएगा। तो ईस्ट में अगर कोई टॉयलेट है या सफेद रंग है या ओवरहेड टैंक है तो लोगों से जुड़ाव नहीं होने देता। तीसरा जोन है साउथ ईस्ट जोन, जो पैसे के आगमन को सुनिश्चित करता है। कैश जो लिक्विडिटी है आपके पास में वो फ्लो में बनी रहे, ये साउथ ईस्ट डिसाइड करता है। अगर साउथ ईस्ट में ब्लू कलर है, ब्लैक कलर है या टॉयलेट है तो ये जोन असंतुलित हो जाएगा और आपका पैसा रुक जाएगा। आप लोगों ने सुना होगा ना, ब्लॉक्ड पेमेंट की समस्या रहती है। जैसे ही वहां पर सरल उपचार करेंगे वो पैसा आपको प्राप्त होने लग जाएगा। पैसे के लिए साउथ का जोन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। साउथ एक्चुअल में आपके प्रोडक्ट को और आपको पहचान देता है, आपको विजिबिलिटी देता है, आपके प्रोडक्ट को चमकाता है। जो ब्रांडिंग करते हैं वो एक्चुअल में साउथ जोन से ही आती है। तो वहां पर अगर नीला काला कलर, टॉयलेट या वॉशिंग मशीन, डस्टबिन होगा तो फिर आपको और आपके प्रोडक्ट को विजिबल होने में समस्या आएगी। नेक्स्ट जोन है साउथ वेस्ट, जो संबंधों का जोन है। आपके बाकी जो व्यापार से जुड़े हुए साथी हैं, पार्टनर हैं, वेंडर्स हैं, क्लाइंट्स हैं, उनके साथ संबंध साउथ वेस्ट से ही गवर्न होंगे। साउथ वेस्ट पृथ्वी तत्व का जोन है, तो वहां पर अगर हरा कलर आ गया या ब्राउन कलर आ गया तो आपकी सोच की वजह से क्लाइंट के साथ में या बिजनेस पार्टनर के साथ में आपके संबंध खराब होंगे। अगर वहां पर फायर आ गया, यानी गैस बर्नर आ गया, गीजर है, रेड कलर है, तो अग्रेशन की वजह से आपके, आपके व्यापारिक संबंध खराब होंगे। और अगर वहां पर ब्लू कलर है, वाटर बोरिंग है, अंडरग्राउंड वाटर टैंक है, तो पैसों की वजह से व्यापारिक संबंध खराब होंगे। अगर यह संतुलन दूर कर लिया जाए तो आप भी समस्या से मुक्त हो जाएंगे। वेस्ट का जोन प्रॉफिट और गेन का जोन है। अगर वहां पर गैस बर्नर आ गया या किसी भी प्रकार से रेड कलर की उपस्थिति हो गई तो वहां क्या होगा, वहां पे प्रॉफिट और मार्जिन कम हो जाएंगे। प्रॉफिट ऑफ मार्जिन जो है वो कम हो जाएंगे। अगला एक इंपॉर्टेंट जोन है वो नॉर्थ वेस्ट जोन है, जो बैंकिंग फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है या सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड कराता है। तो अगर वो जोन इंबैलेंस है, यानी वहां अगर टॉयलेट है, ग्रीन ब्राउन कलर है या रेड कलर है, तो क्या होगा कि जब आपको व्यक्तियों की जरूरत होगी, जब आपको फाइनेंस की जरूरत होगी, आपको नहीं प्राप्त होगा।
क्योंकि नॉर्थ वेस्ट का जोन आपके कर्मों द्वारा आपके जो मित्र आपने अर्जित किए हैं या संबंधी अर्जित किए हैं, वो जब जरूरत है तब आपको प्राप्त नहीं होंगे। लोन भी जो है वो रुक जाएगा, बैंकिंग सेक्टर की भी जो हेल्प चाहिए उसमें कमी पेशी आएगी। नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट आपके प्रोडक्ट को आकर्षण देता है। अगर वहां रेड कलर है, वहां येलो कलर है या अनवांटेड स्टोरेज है तो आपको समस्या आएगी। नॉर्थ जो है वो आपके व्यापार में, बिजनेस में नई अपॉर्चुनिटीज देता है, मनी के फ्लो को सुनिश्चित करता है। तो अगर वहां पर टॉयलेट है, वहां पर येलो कलर है, रेड कलर है, ओवरहेड टैंक है, तो फिर आपको नए अवसर प्राप्त नहीं होते हैं। और जब तक नए अवसर प्राप्त नहीं होंगे आप अपने बिजनेस को बढ़ा नहीं पाएंगे। तो मूलतः MahaVastu एक अच्छा buiness एनवायरनमेंट क्रिएट करता है। आप ही और आपकी सोच ही रिस्पॉन्सिबल हैं अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए। अगर जो ये जोन मैंने आपको बताए हैं इसका असंतुलन अगर आप दूर कर लेंगे तो निश्चित रूप से न केवल आपके बिजनेस बल्कि जिस जॉब में आप काम कर रहे हैं उसमें भी बेहतर अवसर मिलेंगे, आपकी प्रमोशन होगी, आपके एफर्ट रिकॉग्नाइज होंगे और आप एक बहुत अच्छे संबंधों के द्वारा इस बिजनेस को रन कर पाएंगे।